सुनिए, ये प्यार या तुम लोगोंने जो गल्ती किये उसके बारे में नहीं है इन्होंने वादा किये उसका तो सोचो अरे, वादा, वादा क्या कपसे लगा के रखा है? मैंने भी अपने पिता जी से वादा किया था कि 10th क्लास में 1st Division लाऊंगा लाया, नहीं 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 ये क्या बख्वास कर रहा है रुको मा, मेरे दादा ने मुझसे वादा किया था कि मेरी शादी तक जिन्दा रहेंगे रहे, नहीं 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 दादा गया, वादा गया तुमें क्या लगता है हां? तुम्हारा वादा और इनके वादे में कोई फर्क नहीं है मतलब पटेल जी का वादा सबकुछ और हमारा वादा मजाख है क्या अरे जा कर अपना काम करो मा अरे क्या है ये सब क्या बकवास कर रहे हो कब से मेरे सामने इस गाउं की सर्पंच होने के नाते कह रही हूँ गाउं छोड़कर चले जाओ इसी वक्त सर्पंच किसके लिए और कौन है सर्पंच हमारे वोट से सर्पंच बनिये आप बा, आपने वोट दिया था ना तू बस कर रहा आपने भी दिया था ना और आप जो इनके आसपास रहते हो आपने भी वोट दिया था ना आप की बात करो, आपने भी खुद को भी वोट दिया था ना मैडम को पूरे गाउं ने सर्वानुमत्ती से इलेक्ट किया है हलो, पूरे गाउं ने नहीं तुम जैसे लोगों ने मिलकर वोट दिया है तब जाकर ये बनी है वोट मिले तब ही बनी है सर्पंच बहुत सालों पहले आपके पूरवजों के पास बहुत सारी जमीनी थी इसलिए हमारे पूरवजों ने उन्हें सर्पंच चुना था वो गदी दादा से आपके पिता को मिली और आपके पिता से आपको उसमें कौन सी महानता हुई अगर मेरे दादा राजा होते तो मैं भी राजा बनता उसमें क्या तुम्हारे कहने का मतलब है अगर वोटिंग होती तो मैं सर्पंच नहीं बनती आपके टककर में कोई खड़ा होगा, तब पता चलेगा. पटेल मैडम के सामने कौन खड़ा रहेगा? इसी और की क्या जरूरत है? मैं किसी से काम हो क्या? पागल हो क्या है? क्या मतलब? तुम मेरे सामनी जीत कर बताओगे, इतना घमंड? हो सकता है, जीत भी जाओँ. तो चलो हो जाए, सरपंच का चुनाओँ होगा. गाउं के लोगों से वोट लेकर जीत कर दिखाओ. तब ही मैं अपनी बेटी की शादी तुम से करवाऊंगी. मैडम? लेकिन, अगर हार गए, तो मेरी बेटी के साथ साथ ये काउं भी छोड़कर जाना होगा. क्या हुआ? अभी से हिम्मत हार गए क्या? मेरी हिम्मत आपके पीछे खड़ी है. चैलेंज! मैडम, पहले आपने कलेक्टर साब को वादा किया और अब आपी से चैलेंज कर रही हैं. ये क्या किया आपने? मेरी तो समझ में नहीं आया. वादा पूरा किया जाता है और चैलेंज जीता जाता है. मैंने ये चैलेंज सिर्फ इसलिए एक्सेप्ट किया ताकि मैं अपनी बेटी को उससे बचा सकूँ मैं अपना वचन भी निभाऊंगी और चुनाव भी जीतूँगी अमारे गाउं में पहली बार चुनाव होने जा रहे हैं सरपंच के पद के लिए पटेल बहन जी के खिलाफ बाल राजु ने पर्चा भरा है